नमस्कार आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूस चैनल जेजेर न्यूस और मैं पनलवी एक बार फिर हूँ हाजिर आपके सामने एक खास ख़बर के साथ भारतपर्व के मौके पर 23 से 31 जनवरी तक दिल्ली के लालतिले में पहली बार उत्राखंड की विकास यात्रा के दर्शन करने को मिलेंगे आपको बता दे कि इस बार जहांकी की थेम विकसित उत्राखंड रखी गई है जब खिड़की और दर्वाजों की मजबूती और खुबसूरती मिले साथ जो चले सालों साल तो सब की पसंद है A1 इंडिस्ट्री UPVC टोर एंड विंडोस का साथ हल्दवानी उत्राखंड कॉल 901-2266789 वहीं फ्रदानमंद्री नित्मोदी ने बाबा केदार की धर्ती से 21 सदी के तीसरे दसक को उत्राखंड का बताया था जिसकी दिशा में राजसरकार मुख्यमंद्री पुषक सिंग धामी के निर्तत में लगतार कदम बढ़ा रही है वहीं विक्सित उत्राखंड जाकी में सूचन विवाग के साइक सुनिदेशक और नोड़तिकारी के चवाहान ने बताया कि विक्सित उत्राखंड जाकी के अगरभाग में कुमावनी महिला को पारंपरिक वेजबूशा में स्वागत करते वे दिखाया गया है और पारंपरिक वेंजन, मडवा, जंगोरा, रामदाना और कौणी की खेती के साथ ही राजिपक्षी मोनाल को दर्शाया गया है और जाकी के मध्य भाग में होमस्टे को दिखाया गया है और इस योजना से हजारों ग्रामिडों को रोजगार मिल रहा है इसके अतरिक्त लगपटी दीदी योजना से राजिपकी महिलाएं आत्मिन मर बन रही है साथी स्वें साथा खमू में कारेकर्ते रिस्थानी महिलाएं और सुंदर पहाडों में सौर उर्जा और मोबाईल टावर को भी उकेरा गया है इसके लावा विक्सित उत्रकण जाकी के अंतिम भाग में और वेदा रोड रिसिकेश कर प्रयाग रेड परियोजना रोपवे और भारत के प्रथम गाव माडा के लिए रोड कनेक्टिविटी को दर्शाय गया है इन जोजनाओं से उत्रकण में यात्रियों के लिए आवागमन की सुईधा में परिवर्तन हुआ है आप सभी शेहर वासियों को जंगल फिस्टा परिवार की तरब से नए साल की हर दिक्षिप कामना है हम आशा करते हैं ये साल आपके जीवन में सुख और समरिधी लेकर आए और हल्दुवानी के गैस गुदाम रोड में स्थिद जंगल फिस्टा एक मल्टी क्यूजन रेस्टरेंट है यहां आपको वेच और नॉन वेच खाने की कई तरह की वेराइटीज मिलती है और स्वात के साथ जो इस रेस्टरेंट की बाकी जगों से अलग बात है वो है यहां का थीम जी हां जैसा कि आप नाम से ही समझ गए होंगे कि रेस्टरेंट जंगल की थीम पर बना हुआ है तो आप भी आईए और अपने परिवार के साथ कुछ सुकून के पल एक बार यहां जरूर बिताईए तो आईए कभी जंगल फिस्टा फिलाल कि इसका सिपोर्ट में बस इतना ही ऐसी ही तमाम खबरे देखने के लिए देखते रहे जेजे अन्यूज धन्यवाद